जब कुछ समझ ना आए तो बना लीजिए चावल के पराठे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं और साथ ही बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। तो टाइम को ना वेस्ट करते हुए recipe शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये एक कप चावल ले लिए हैं, यानी rice ले लिए हैं। अब हम इसके अंदर एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ अनियन ऐड करेंगे। साथ ही एक कप हम यहाँ पर धनिया पत्ता डाल रहे हैं बारीक कट करके। एक मीडियम साइज़ की हरी मिर्च ली है बारीक कट करके। आधा चम्मच से थोड़ा सा कम भुना हुआ जीरा पाउडर, एक पिंच हींग, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम नमक, एक चौथाई चम्मच चाट मसाला, एक पिंच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा कम कश्मीरी लाल मिर्च। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इनको स्पून की हेल्प से या फिर चाहें तो हाथों की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। बस इस बात का ध्यान रखें, इनको हमें मैश नहीं करना है, बहुत ही हल्के हाथों से मिक्स करना है। अगर ये मैश हो जाएंगे तो इनके पराठे खाने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे, तो इनको बहुत ही हल्के हाथों से इस तरीके से आपको मिक्स करना है। आप चाहें तो एक से दो ड्रॉप इसके अंदर लेमन जूस डाल सकते हैं। और ये मिक्स बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। अब हमने यहाँ पर ये आटा ले लिया है। इसको हमने ना तो ज़्यादा सॉफ्ट लगाया है और ना ही ज़्यादा हार्ड लगाया है। साथ में ले लेते हैं थोड़ा सा सूखा आटा। अब हम इसकी लोई बनाएंगे। लोई हम मीडियम साइज़ की रखेंगे। ये देखिए, एक मीडियम साइज़ की लोई बना लेते हैं। सूखा आटा लगाते हुए इसको इस तरीके से राउंड राउंड घुमाते हुए बेल लेंगे। ये देखिए, बहुत ही आराम से इसको हमने बेल लिया है। अब हम इसके अंदर स्टफिंग ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर तीन साढ़े तीन बड़े चम्मच स्टफिंग ऐड कर रही हूँ। ये देखिए, ऐसा भी नहीं है कि मैंने स्टफिंग कम डाली है, इसमें एक अच्छे क्वांटिटी की स्टफिंग मैंने ऐड कर दी है। अब हम इसको इस तरीके से राउंड राउंड घुमाते हुए बंद करेंगे। इस तरीके से अगर कोई भी पराठा बनाया जाए तो उसका टेस्ट दस गुना बढ़ जाता है, क्योंकि उसमें एक तो स्टफिंग हर जगह बहुत ही अच्छे से स्प्रेड हो जाती है। अब हम इसके ऊपर सूखा आटा लगाते हुए इसको अच्छे से राउंड राउंड घुमाते हुए बेल लेंगे। इसको अब आप हल्के हाथों से ही बेलिए, नहीं तो ये फट जाएगा। ये देखिए, इस तरह हल्के हाथों से घुमाते हुए हम इसको बेल लेंगे। पराठा हमारा बेल चुका है, तो अब हम इसको तवे पर डाल देंगे। तवा हमने गरम कर लिया था। एक साइड से सिकने के बाद दूसरे साइड हमने इसको फ्लिप कर दिया है। हल्का सा ऑयल लगाएंगे और फिर से इसको फ्लिप कर देंगे। फिर से हल्का सा ऑयल लगाएंगे और ये देखिए, बहुत ही करारा क्रिस्पी पराठा बनकर तैयार है। तो चलिए मैं आपको अंदर से दिखाती हूँ स्टफिंग देखने में कितनी अच्छी लग रही है और कितनी ज़्यादा स्टफिंग इसके अंदर हुई है। ये देखिए, देखने में जितना अच्छा लग रहा है उससे कहीं गुना ज़्यादा खाने में टेस्टी है। अब आप इसको अपनी पसंद की चटनी या चाय के साथ सर्व करें। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर एंड subscribe करना ना भूलें। बाय।